फ़िल्म इंडस्ट्री फेवरेटिज्म पर चलती है और जहाँ तक बात है फेवरेटिज्म की तो कहा जाता है कि करण जौहर सबसे ज़्यादा फेवरेटिज्म चलाते हैं। चाहे उनकी फ़िल्में हो, चाहे उनका शो हो, उन्हें वही लोग चाहिए जो उनके फेवरेट है, जो उनके ग्रुप का हिस्सा है, जिनसे वो अच्छे से बात कर सकते हैं। बाहर के लोगों को वो नहीं लेकर आते हैं। लेकिन इस बार करण जौहर फेवरेटिज्म से थोड़े अलग चले हैं। उन्होंने कॉफ़ी विद करण का ग्रैंड फिनाले अपने फेवरेट shahrukh khan के साथ नहीं, बल्कि एक दूसरे सुपरस्टार के साथ प्लान किया है। जी हाँ, शाहरुख और काजोल ये करण के फेवरेट थे, ये तो सब जानते हैं। और शाहरुख ने पिछले कुछ समय से सुपरहिट फ़िल्में भी दी है, चाहे पठान हो या जवान हो। उसके बावजूद करण जौहर कॉफी विद करण का ग्रैंड फिनाले शाहरुख के साथ खत्म नहीं करने वाले हैं। वो Salman Khan को अपने शो पर चाहते हैं। Salman Khan से करण जौहर ऑलरेडी बातचीत कर रहे हैं और बस सलमान की हाँ का इंतजार है। वैसे भी Salman Khan की tiger 3 रिलीज होने जा रही है, सलमान का भी माहौल बना हुआ है। ऐसे में करण को लगता है कि शो को एंड करने के लिए सलमान बेस्ट ऑप्शन होंगे। बात करें सलमान और करण की तो कुछ कुछ होता है के बाद वैसे तो इन्होंने ज़्यादा साथ काम नहीं किया, लेकिन अब खबरें आ रही है कि सलमान और करण साथ में काम करने वाले हैं। आपकी अदालत में सलमान ने इस बात को कंफर्म किया था कि करण के साथ एक स्क्रिप्ट कर रहा हूं और अब करण जौहर उसी एसोसिएशन को नेक्स्ट लेवल पर ले जाते हुए सलमान को अपने शो पर लेकर आने वाले हैं। Salman Khan के फैंस को इस बात का इंतजार है कि क्या इस बार भी करण जौहर Salman Khan को उनकी वर्जिनिटी के बारे में पूछेंगे और क्या सलमान अपना स्टेटस बदल कर बताएंगे या फिर से वही जवाब देंगे, I am a virgin.